चलिए देखिएगा, प्रशासन की दूसरी कड़ी पे हम लोग CHHATTISGARH vidhansabha चुनाव के 2023 के परिणाम के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो यह जो पूरा जो टॉपिक है, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और इस टॉपिक का सबसे बड़ा आधार है कि यह करंट अफेयर के अंतर्गत जो है पीएससी और VYAPAM के हर एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है। ऐसे में कल ने हम कल जो है हमने विधानसभा चुनाव के बारे में बहुत सारी चीजें डिस्कस कर लिया है, ठीक है। आज जो टॉपिक है हम लोग वापस उसी को कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा, विधानसभा चुनाव के अंतर्गत जो है और कौन से कड़ियां जो है यहाँ पर जुड़ती हैं जिसमें महत्वपूर्ण बिंदु है, याद रखिएगा। मुख्यमंत्री के बारे में हमने कल पढ़ा था, ठीक है। मुख्यमंत्री जो है याद रखिएगा कंवर जाति से संबंधित है और व्यवसाय इनकी बताई गई है कृषि, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद याद रखिएगा कि चुनाव आयोग में इनका शपथ पत्र के अनुसार जो है तीन करोड़ के लगभग इनकी राशि रही है, ठीक है। उसके साथ ही साथ याद रखिएगा इनकी पत्नी का नाम कौशल्या देवी है, ठीक है, और इनका विवाह जो है उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था, ठीक है। याद रखिएगा विवाह के दौरान जो है उसके बाद जो है उनके बेटे और दो बेटियां हैं। और उसके बाद याद रखिएगा लोकसभा सदस्य उन्नीस सौ निन्यानवे में, ठीक है। लेकिन एक बात याद रखिएगा उन्नीस सौ नब्बे से अंठानवे के मध्य इन्होंने अपनी कड़ियों में कहीं पर भी गैप नहीं किया है, ठीक है। तो ये बात याद रखिएगा कि नब्बे से अंठानवे के मध्य क्या थे, तो शुरुआती समय में याद रखिएगा कि यहां पर जो है निर्विरोध सरपंच चुने गए थे, ठीक है। और उसके बाद याद रखिएगा <coughs> उसके बाद उन्नीस सौ निन्यानवे में लोकसभा के सदस्य बने और सदस्य बनने के बाद याद रखिएगा कि दो बार जो है ये मंत्री के पद पे भी रह चुके हैं, एक बार इस्पात मंत्री और केंद्रीय खान मंत्री, और दूसरी बात याद रखिए केंद्रीय इस्पात मंत्री, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद भाजपा प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर चुने गए थे, ठीक है, याद रखिएगा। और अंततः जो है याद रखिएगा कि मुख्यमंत्री बनते हैं दिसंबर दो हज़ार तेईस में छत्तीसगढ़ के, ठीक है, चौथे क्रम के मुख्यमंत्री, चौथे नंबर के मुख्यमंत्री बनेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो ऐसे सिचुएशन में थोड़ा सा चीजों को इनके बारे में थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा क्वेश्चन के संबंध में मुख्यमंत्री, क्योंकि देखिए जब भी कभी एक चुनाव होता है तो चुनाव का जो क्रम है, ठीक है, चुनाव जब आपके सामने आता है तो आपके सामने किसी भी नेता का पहला चेहरा रख दिया जाता है और चेहरा रखने के बाद आपको बोलते हैं कि वोट दीजिए, ठीक है। बट यहां पर क्या होता है, यहां पर याद रखिएगा आपने देखा कि मोदी जी ने सिर्फ मोदी सरकार की वैल्यूज के कारण, ठीक है, यहां पर वोट जो है भाजपा को प्राप्त हुआ और उसी वोट के तहत आपको याद रखना है कि यहां पर बाद में चुने गए हैं कौन, मुख्यमंत्री, यानी भाजपा के जीतने के बाद। इसका मतलब यह कहलाता है कि याद रखिएगा पहले रमन सिंह के द्वारा जब यह पिक्चर्स आती थी सामने तो रमन सिंह का पावर दिखता था कि भाजपा जीत रही है, तीन बार भाजपा ने, ठीक है, छत्तीसगढ़ में पद बनाया, ठीक है। लेकिन जब ये समय आता है, कांग्रेस का समय आता है, तो कांग्रेस समय के दौरान जो है जब कांग्रेस की गतिविधि प्रारंभ होती है तो कांग्रेस में भी यह तय नहीं हुआ था कि मुख्यमंत्री कौन बनेगा, ठीक है। लेकिन अंततः जो है भाजपा का समय आता है और भाजपा ने भी वही काम किया जहां पर पूरा का पूरा जो चुनाव है ये मोदी के चेहरे पर हुआ है, ठीक है। लेकिन बाद में जो है अंततः यह चुना गया कौन, विष्णुदेव साय, याद रखिएगा। इसीलिए याद रखिएगा कि इनके चेहरे कभी भी नहीं जाने जाते, तो इनके बारे में क्वेश्चंस पूछने की संभावना ज्यादा बढ़ती है, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिएगा कुनकुरी क्षेत्र जो है विधानसभा क्रमांक जो है तेरह पे आता है और याद रखिएगा विष्णुदेव साय को लगभग सतासी हजार छह सौ चार वोट मिला था, ठीक है। और उनके विरोधी कौन थे, तो याद रखिएगा यूडी मिंज। विष्णुदेव साय को नहीं पूछा जाएगा, याद रखिएगा उनके विरोधी को पूछा जाएगा, नाम याद रखिएगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि जिसको हार, ये तो जानकारी में है क्योंकि वो हार चुके हैं, ठीक है। दूसरा ये जानकारी में है कि कौन मुख्यमंत्री बना है, तो उसके विरोधी कौन खड़ा हुआ था, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है, यूडी मिंज, ठीक है, याद रखिएगा। कांग्रेस से लगभग पच्चीस हजार पांच सौ इकतालीस वोट से जो है कांग्रेस को हराया गया था, याद रखिएगा, ठीक है। इसके बाद कल मैंने बताया था आपको कि कौन-कौन से मंत्री के पद जो हैं किस-किस विधानसभा क्षेत्र से खड़े हुए हैं, ठीक है। तो नौ याद रखिएगा विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत जो है नौ मुख्यमंत्री बने हैं छत्तीसगढ़ से संबंधित क्षेत्र जहां से एमपी और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री बने हैं, ठीक है। ऊपर के पांच याद रखिएगा एमपी के मुख्यमंत्री हैं, ठीक है, जैसे अर्जुन सिंह, श्यामाचरण शुक्ल, मोतीलाल वोरा, डीपी मिश्र और नरेश चंद्र, ठीक है, याद रखिएगा। आपको क्षेत्र याद रखना है, यही इतिहास है हमारा, ठीक है, क्योंकि छत-, भारत, अ, मध्य प्रदेश से ही हम छत्तीसगढ़ बना है, तो ऐसे में आपको थोड़ा सा इतिहास जानना होगा, ठीक है। फिर हमारा जो पहले मुख्यमंत्री हैं याद रखिएगा अजीत प्रमोद जोगी, उसके बाद डॉक्टर रमन सिंह, भूपेश बघेल और उसके बाद विष्णुदेव साय आते हैं, ठीक है। तो ये क्रम थोड़ा सा याद रखिएगा, हमारे पास क्या है स्थिति के अनुसार हमारे छत्तीसगढ़ से चुने गए व्यक्ति और वो अंततः क्या बनते हैं, मुख्यमंत्री, ठीक है, याद रखिएगा नाम। इसके बाद देखिएगा <clears throat> छत्तीसगढ़ के चौथे मुख्यमंत्री, याद रखिएगा छत्तीसगढ़ के जो चौथे मुख्यमंत्री हैं इनके बारे में आप बिल्कुल जानते हैं, क्यों इसके बारे में इंपॉर्टेंट है, तो इन्होंने शपथ कहां से लिया है ये याद रखना है आपको, ठीक है, क्योंकि सभी लोगों के शपथ स्थान को पूछा गया है, तो शपथ स्थान याद रखिएगा कि अजीत प्रमोद जोगी ने पुलिस परेड मैदान से जो है शपथ लिया था, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद डॉक्टर रमन सिंह भी कहां से लिए हैं, तो याद रखिएगा पुलिस परेड मैदान, ठीक है। तो ये तीनों क्रम पे याद रखिएगा सभी, मतलब शुरू के चार जो विधानसभा क्रम रहे हैं उनमें आपको पुलिस परेड मैदान याद रखना है, रायपुर का याद रखना है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा भूपेश बघेल, बलबीर सिंह जो है जुनेजा इंडोर स्टेडियम, ठीक है, तो ये जुनेजा इंडोर स्टेडियम यही अलग है, बिल्कुल याद रखिएगा, क्योंकि इसके बाद जो है साइंस कॉलेज मैदान आपके बिलासपुर में शपथ हुआ था, ठीक है। तो ये बात बिल्कुल अलग है, याद रखिएगा कि इस क्रम पर आपको दिमाग पे याद रखना है कि पुलिस परेड मैदान जो है ये लगातार <coughs> चार मुख्य मुख्यमंत्री जो है अपने विधानसभा क्रम में जो है इन्होंने शपथ लिया है, ठीक है। और उसके बाद याद रखिएगा जुनेजा इंडोर स्टेडियम बिल्कुल अलग भूपेश बघेल ने लिया है, ठीक है। और उसके बाद याद रखिएगा साइंस कॉलेज के मैदान पे हाल, हाल ही में जो है इनका शपथ हुआ, ठीक है। और शपथ होने के बाद याद रखिएगा ये छठवें क्रम पर जो है मुख्यमंत्री बने हैं, ठीक है, लेकिन चौथे मुख्यमंत्री हैं। देखिए छठवें क्रम पर चौथे मुख्यमंत्री, इसका मतलब समझ जाइएगा कि छठवें क्रम का मतलब है कि विधानसभा का क्रम क्या होगा, छठवां होगा, और मुख्यमंत्री के क्रम में क्या होंगे ये, हाँ याद रखिएगा।
इसके बाद देखिएगा कुछ फैक्ट्स है यहां पर जिसमें आपको चीजों को याद रखना है। इतना डील तो नहीं किया जाता है, लेकिन आप याद रखेंगे कि देखिएगा अजीत प्रमोद जोगी जो है एक मनोनीत, ठीक है, मुख्यमंत्री रहे हैं, ठीक है, मनोनयन तो आप सभी समझते हैं, ठीक है, नॉमिनेटेड हैं, ये निर्वाचित नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है। तो ऐसे में याद रखिएगा कि एक नवंबर से <coughs> इनका मनोनयन हुआ था, ठीक है। तो देखिएगा एक नवंबर सन 2000 से इनका मनोनयन हुआ और 7 दिसंबर 2023 तक ये क्या रहते हैं, कार्यकाल में रहते हैं, ठीक है। ये तो आपको बहुत अच्छे से याद रहता है, तीन साल का याद रहता है, ठीक है। तो ये देखिएगा एक नवंबर से सात दिसंबर का क्रम, ठीक है। तो याद रखिएगा तीन वर्ष चौंतीस दिन का क्रम रहेगा, ठीक है। जब आपके साथ जो है बुरा व्यवहार किया जाएगा एग्जाम में, याद रखिएगा प्रश्न पत्र में, तो पूछा जा सकता है कि तीन वर्ष चौंतीस दिन, याद रखिएगा, ठीक है। तो ये जो क्रम है ना, अगर आप एक नवंबर सात दिसंबर को याद रख पाते हैं थोड़ा भी, तो याद रखिएगा तीन वर्ष चौंतीस दिन जो है ये स्टेटमेंट कथन और कारक के साथ आ सकता है। याद रखिएगा कि छत्तीसगढ़ के पहले मुख्यमंत्री जो है हमारे शासनकाल में या विधानसभा क्रम में जो है तीन वर्ष चौंतीस दिन तक कार्यरत थे, ठीक है। तो अगर याद है तो ठीक है, और अगर याद नहीं है तो फिर ये छूटने वाला है। और कहां से संबंधित है, याद रखिए कौन सी पार्टी से, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, कांग्रेस संबंधित है इस समय, ठीक है। इसके बाद देखिएगा डॉक्टर रमन सिंह जो है डोंगरगांव और राजनांदगांव से खड़े हुए थे, याद रखिएगा इनका तीन कार्यकाल आपको याद रखना है थोड़ा सा, ठीक है। <coughs> सात दिसंबर से ग्यारह दिसंबर, बारह दिसंबर से ग्यारह दिसंबर और बारह दिसंबर से सत्रह दिसंबर, ठीक है। तो ये इसी के आसपास है, तो बहुत आसान से याद होगा क्योंकि पांच साल का क्रम रहेगा, ठीक है। तो यहां पर देखिएगा पांच साल चार दिन, ठीक है, पांच साल चार दिन। अब ऐसे में देखिएगा कि पांच वर्ष का जो है, हाँ बोलिए, हाँ, बारह दिसंबर के बाद 2003 से स्टार्ट होता है इनका क्रम, और उसके बाद ग्यारह दिसंबर, अच्छा यहां पर एक दिन ग्यारह दिसंबर का जो समय है याद रखिएगा उसमें 2008 तक का समय आता है इसमें, ठीक है। तो ऐसे में समझिएगा कि पांच वर्ष छत्तीस दिन का समय है यहां पर, ठीक है, और भारतीय जनता पार्टी संबंधित है। और याद रखिएगा बारह दिसंबर से सत्रह दिसंबर, याद रखिएगा 2013 से 2018 के मध्य लगभग <clears throat> आपका समय जो आता है, याद रखिएगा, जिसमें आपके पांच वर्ष से पांच दिन के का मध्य समय रहा है, ठीक है। तो ये वाला जो कैटेगरी है ये थोड़ा सा ज्यादा अच्छे से याद कर लीजिएगा कि कितना समय लगभग किसको मिला है, ठीक है। तो याद रखिएगा लगभग हर किसी का समय जो है पांच साल तो पूरा होता ही है, क्योंकि कार्यकाल के संपन्नता में है। ये मनोनीत थे इसलिए इनका तीन वर्ष हुआ था, याद रखिएगा, ठीक है। मनोनयन के बाद पहली बार चुनाव कब हुआ है ये पूछा सकता है, तो याद रखिएगा चुनाव का जो समय था वो डॉक्टर रमन सिंह के समय प्रारंभ हुआ था, ठीक है, इससे पहले चुनाव नहीं हुआ था, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा, इसके बाद <clears throat> Bhupesh Baghel का समय, ठीक है, सत्रह दिसंबर को अंतिम बिंदु आया था, याद रखिएगा, लेकिन ये स्टार्ट होता है, याद रखिएगा, अठारह दिसंबर से, ठीक है। कार्यकाल का जो समय रहा है यानी कि अठारह दिसंबर से ये मुख्यमंत्री बन जाते हैं, ठीक है। और ऐसे में याद रखिएगा चार वर्ष <coughs> गलत कहा गया है यहां पर अवधि के क्रम पर, याद रखिएगा पांच वर्ष पैंतीस दिन का समय, ठीक है, पांच वर्ष पैंतीस दिन का समय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का समय रहा है, ठीक है। भूपेश बघेल पाटन क्षेत्र से खड़े होते हैं और याद रखिएगा अभी वर्तमान में जो है तेरह दिसंबर, ये याद रखिएगा शपथ कब ग्रहण किया था ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है, मतलब मुख्यमंत्री पद पे कब आ गए हैं, ठीक है, याद रखिएगा। <clears throat> चलिए इसके बाद देखिएगा अब कुछ हम फैक्ट में बात करेंगे, याद रखिएगा CHHATTISGARH vidhansabha चुनाव के दो हज़ार तेईस में चर्चित व्यक्तित्व के बारे में बात करेंगे। तो देखिएगा कुछ केस ऐसे हैं जो कि थोड़ा सा अलगाव लेते हैं, ठीक है। इस पूरे विधानसभा चुनाव में कुछ ऐसे केस आए हैं हमारे सामने जो एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है। तो समझिएगा, सबसे पहले नाम है ईश्वर साहू, ठीक है, क्षेत्र क्रमांक अड़सठ साजा के क्षेत्र से एक सामान्य मजदूर वर्ग के ईश्वर साहू ने कांग्रेस सरकार में मंत्री श्री रविंद्र चौबे को हराया था। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्रम है, याद रखिएगा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है ये कि मजदूर वर्ग से संबंधित है ईश्वर साहू, आपको जानकारी होगा ये कौन सा क्षेत्र है और क्या घटना घटी थी इससे संबंधित। आपने सुना होगा ईश्वर साहू के बारे में, नहीं सुना है? इनके पुत्र की हत्या हुई है, ठीक है, सुना होगा, ठीक है। तो यहां पर ये जो क्षेत्र है साजा क्षेत्र जो है, इस क्षेत्र में याद रखिएगा रविंद्र चौबे को हराया, ये बहुत बड़ी बात है कि एक मजदूर वर्ग के किसी प्रकार का बैकग्राउंड, राजनीतिक बैकग्राउंड नहीं है, ठीक है। भाजपा से इनको सीट मिला ईश्वर साहू को और इन्होंने सब एक, एक स्टेटमेंट दिया था कि मेरे पुत्र को आ, उनकी पुत्र की जो हत्या हुई है, ठीक है, उन्हें कहीं ना कहीं जो है आ, कहना यह चाहिए कि एक जो सामाजिक तौर पर जो है अलगाव जो हुआ उनके साथ, ठीक है, या सामाजिक तौर पर जो ये घटना घटी है उसमें उनको बराबरी का हक चाहिए था, ठीक है। तो भाजपा ने क्या किया, याद रखिएगा कि ईश्वर साहू को सीट दी और सीट देने के बाद याद रखिएगा पूरी मशक्कत करने के बाद जो है रविंद्र चौबे को हराया गया, ठीक है। याद रखिएगा रविंद्र चौबे बहुत इंपॉर्टेंट विधायक है कांग्रेस के, क्योंकि लगातार लंबे समय तक विजय प्राप्त किए थे इन्होंने, ठीक है, और उनको पराजित कर दिया गया, ठीक है। ईश्वर, ईश्वर साहू का नाम याद रखिएगा। अब देखिएगा यहां पर राजकुमार टोप्पो, ठीक है, याद रखिएगा सीतापुर क्षेत्र। आपको बता दूं अमरजीत भगत कभी नहीं हारते थे अपने क्षेत्र से, मतलब सीतापुर को अमरजीत भगत का क्षेत्र कहा जाता था, इन्होंने इसको सींचा है, ऐसा कहा जाता है सीतापुर क्षेत्र को इन्होंने सींचा है, ठीक है। उसके बावजूद यहां पर याद रखिएगा एक सैनिक आते हैं, पूर्व सैनिक, ठीक है, और नाम है राजकुमार टोप्पो, ठीक है, और इन्होंने क्या किया, हरा दिया अमरजीत भगत को। तो याद रखिएगा ये कुछ ऐसी घटनाएं जिनका कोई राजनीतिक बैकग्राउंड नहीं था, उसके बावजूद जो है विधायक को हरा दिया गया, ठीक है। तो थोड़ा सा नाम याद रखिएगा किसने किसको हराया था यहां पर, यह घटना थोड़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद देखिएगा नीलकंठ नेताम, ठीक है, क्षेत्र क्रमांक बयासी, केशकाल क्षेत्र, ठीक है, आईएएस से स्वैच्छिक सेवानिवृत्त लेकर चुनाव लड़े थे और विजयी रहे थे, याद रखिएगा। जैसे मैंने बताया था आपको कि कितने आईएएस जो है अब राजनीतिक क्षेत्र में आए हैं, तो वो आपको याद रखना है। छत्तीसगढ़ के दो ऐसे व्यक्ति हैं, ठीक है, दो ऐसे व्यक्ति हैं जो आईएएस को से बाहर आकर, ठीक है, एक ओपी चौधरी का नाम आपको याद रखना है और दूसरा नाम याद रखना है नीलकंठ नेताम का, ठीक है। दो ऐसे व्यक्ति जो आईएएस के क्षेत्र को छोड़कर राजनीतिक क्षेत्र में, छत्तीसगढ़ के राजनीतिक क्षेत्र में शामिल हुए हैं, ठीक है। इसके बाद देखिएगा प्रणव मरमची, ठीक है, मरवाही क्षेत्र से याद रखिएगा के ध्रुव को हराने वाले प्रणव मरमची पूर्व सैनिक रहे हैं, ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा, ये भी पूर्व सैनिक है, ठीक है। इसके बाद देखिएगा राजेश अग्रवाल, ये तो है ही बहुत इंपॉर्टेंट अभी इस क्षेत्र में कि कांग्रेस सरकार में उप मुख्यमंत्री रहे टी एस सिंहदेव को हराकर विधानसभा पहुंचे हैं, ठीक है, राजेश अग्रवाल याद रखिएगा नाम, ठीक है। तो ये चार प्रमुख घटनाएं आपको याद रखनी है। ईश्वर साहू का नाम तो बिल्कुल मत भूलिएगा, ठीक है। आपको लगातार ये जो है अगर पेपर सरल रहा तो ईश्वर साहू आपके सामने प्रकट होंगे यहां पर, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है। <clears throat> इसके बाद देखिएगा कुछ क्षेत्र और है, अनुज शर्मा को तो जानते ही हैं आप लोग, ठीक है। तो अनुज शर्मा जो है छत्तीसगढ़ रॉक्स, ठीक है, ऐसा कह सकते हैं हम लोग। तो याद रखिएगा छत्तीसगढ़ के क्षेत्र से धरसीवा से खड़े होते हैं, याद रखिएगा, यही आपके क्वेश्चंस में पूछा जा सकता है कि अनुज शर्मा जो है किस क्षेत्र से विजय प्राप्त किए हैं, तो याद रखिएगा धरसीवा क्षेत्र से, ठीक है। कांग्रेस के पूर्व राज्यसभा सदस्य श्रीमती छाया देवी वर्मा, ठीक है, आपको याद होगा राज्यसभा सदस्य थी छाया देवी वर्मा। जब देखिए कोई व्यक्ति ना विधानसभा और लोकसभा तक पहुंच जाता है और उसके बाद उनको जब अप्रोच मिलता है राज्यसभा में जाने का, तो उसका मतलब है कि उनके पास अनुभव ज्यादा है। राज्यसभा में होने वाले जो भी सदस्य होते हैं इनके पास बहुत लंबा अनुभव होता है, तब जाकर वो राज्यसभा में जाते हैं, ठीक है। ऐसे में छाया देवी वर्मा को हराने वाले व्यक्ति अनुज शर्मा, याद रखिएगा, ठीक है। तो कौन ने किसको हराया ये आपको याद रखना है और किस क्षेत्र से हराया है, ठीक है। तो याद रखिएगा अभिनेता है छत्तीसगढ़ के फिल्म के, ठीक है, पद्मश्री अवार्ड इनको मिला हुआ है, ठीक है, आपको जानकारी होगा इनके बारे में, ठीक है। अब देखिएगा ओपी चौधरी, क्षेत्र क्रमांक 16 से रायगढ़ क्षेत्र से पूर्व आईएएस ओपी चौधरी जो है, जिन्हें ओम प्रकाश चौधरी ने प्रकाश नायक को हराकर विधायक बने हैं। तो याद रखिएगा आईएएस सेवानिवृत्त है, मतलब खुद से स्वेच्छा से जो है इन्होंने आईएएस का पद छोड़ा था, ठीक है, याद रखिएगा। उसके बाद याद रखिएगा ललित चंद्राकर दुर्ग ग्रामीण क्षेत्र से कांग्रेस सरकार के गृह मंत्री रहे ताम्रध्वज साहू को हराया है। तो आप समझ रहे हैं ताम्रध्वज साहू को हराना कितनी बड़ी बात है यहाँ पर, ठीक है। देखिए रविंद्र चौबे, ठीक है, याद रखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट तो यहां पर यह बात आती है टीएस सिंहदेव कभी नहीं हारे थे, हार गए। अमरजीत भगत कभी नहीं हारे थे, हार गए, ठीक है। रविंद्र चौबे नहीं हारे थे, हार गए। और ताम्रध्वज साहू बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्ति, क्यों? क्योंकि पिछले बार जो है ये गृह मंत्री रहे हैं ताम्रध्वज साहू। देखिए देखिए अगर आप सामान्य तौर पर एक बात कहूं मैं आपको, तो नब्बे हमारे पास सीट है, इसमें केवल तेरह मंत्री बनते हैं, याद रखिएगा। हमारे छत्तीसगढ़ में संवैधानिक क्रम के अनुसार किसी भी राज्य की, मैं एक एग्जांपल देता हूं आपको कि किसी भी राज्य में अगर आप ये देखेंगे तो उस राज्य की संख्या के सीट की जो संख्या होगी उसका केवल पंद्रह परसेंट ही वहां पर मंत्री बन सकते हैं, ठीक है, किसी भी राज्य में, याद रखिएगा। ये स्टेटमेंट अपने दिमाग में रखिएगा कि किसी भी राज्य की सीटों की जो संख्या होगी उस सीटों की संख्या का कितना परसेंट, पंद्रह प्रतिशत ही क्या बनेगा, मंत्री बन सकते हैं, कैबिनेट मंत्री में आएंगे, ठीक है। तो अगर आप समझिए कि नब्बे सीट है, विधायकों की संख्या मान लीजिए इकहत्तर है, इकहत्तर था पिछले बार कांग्रेस के विधायकों की संख्या, ठीक है, इकहत्तर में तेरह जो है मंत्री हैं वो बहुत स्पेशल होंगे और ये सब मंत्री मंत्री लोग हैं, विधायक लोग का तो नाम ही नहीं कर रहा मैं यहां पर, ठीक है। तो ऐसे में समझिए कि मंत्री को हरा देना बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि आप जब कैबिनेट मंत्री में आ जाते हैं तो अपना एक वर्चस्व तैयार कर लेते हैं उस क्षेत्र में, आपका दबदबा होता है। पांच साल तक आप जहां पर राज कर रहे हैं, जिस क्षेत्र से आप पूरा काम कर रहे हैं, उस क्षेत्र में आपके लोग आपको पसंद नहीं कर रहे हैं, ये समझिए, ठीक है। कि कल का कोई व्यक्ति अचानक से ईश्वर साहू आया, रविंद्र चौबे को हरा दिया, सोचिए। तो ये घटना समझ के देखिए कि वहां के लोग जो है उस मंत्री से त्रस्त हो रहे हैं या क्या घटना ऐसी घट रही है जिसके कारण जो है ये घटना बड़ी सी देखने को मिल रही है, ठीक है। अनुज शर्मा, याद रखिएगा, राजनीतिक बैकग्राउंड बिल्कुल नहीं है, जहां पर ये हरा देते हैं किसको, राज्यसभा सदस्य श्रीमती छाया वर्मा, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। उसके बाद याद रखिएगा <clears throat> Lalit Chandrakar ने हरा दिया था कांग्रेस सरकार के गृह मंत्री को, ताम्रध्वज साहू को, याद रखिएगा। और गुरु खुशवंत साहेब, याद रखिएगा, आरंग क्षेत्र से, ठीक है, कांग्रेस सरकार में मंत्री रहे शिव कुमार डहरिया को हरा दिया, ठीक है। इसीलिए याद रखिए कैबिनेट के अपोजिट व्यक्तियों को याद रखिएगा थोड़ा सा, किसने किसको हराया है, ठीक है। उसके बाद देखिएगा लता उसेंडी, याद रखिएगा, कोंडागांव क्षेत्र से कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और मंत्री मोहन मरकाम को हरा दिया, ठीक है। तो ये दुखद है, बहुत दुखद है, याद रखिए कांग्रेस के साथ अगर विधायक हारते हैं ना, तो जैसे अगर आप बोलेंगे कि शैलेश पांडे हार गए, कोई पूछा, कोई बात नहीं, it's okay, अगले बार देखेंगे, उनका कोई भी हल्ला नहीं हुआ, कुछ पता नहीं चला है, ठीक है। लेकिन ऐसे ऐसे बड़े बड़े व्यक्ति हारते हैं ना तो बहुत बड़ी दिक्कत होती है, याद रखिएगा, दिक्कत उनको होती है, हमको क्या दिक्कत होगा। तो ऐसे में समझिएगा कि ये जो है कैबिनेट में रहे हैं, मंत्री रहे हैं, मंत्री रहने के बाद इन्होंने लंबे समय तक काम किया है, ठीक है। पांच साल तक इनके हाथ में पूरी फंडिंग थी, इनके हाथ में पूरा लॉ एंड ऑर्डर था, और ये पूरा कॉन्सेप्चुअली चलाते थे छत्तीसगढ़ के क्षेत्र को, और उसके बाद जो है हार गए, ठीक है। तो याद रखिएगा थोड़ा सा घटना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए देखिएगा, अब कुछ हम लोग बात करेंगे मोदी गारंटी के बारे में, याद रखिएगा, जिसके कारण जो है छत्तीसगढ़ में भाजपा सरकार के आने के चांसेस लगभग 50 से अधिक हो चुके थे, ठीक है। ये कारण है, आपको यहां पर क्यों याद करना है तो याद रखिएगा, केवल इस गारंटी में एक चीज आता है कि उसने क्या-क्या जो है फरमान जारी किए थे, कहने का मतलब है कितना क्या देने की बात की गई थी, जिसके कारण जो है लोग जो है भाजपा के साथ जुड़ने को तैयार हुए, ठीक है। तो ये थोड़े से पॉइंट को याद रखिएगा। सबसे पहले देखिएगा कृषक उन्नति योजना, ठीक है, इस पॉइंट को याद रखिए, कृषक उन्नति योजना के तहत जो है ये योजना चालू कर दी गई, ठीक है। इस योजना की शुरुआत में याद रखिएगा 21 क्विंटल प्रति एकड़ धान खरीदी की जाएगी, ये याद रखिएगा, ये तो सभी को याद ही होगा, ठीक है। 21 क्विंटल प्रति एकड़ याद रखिएगा, और कितने रुपए में, हाँ इकतीस सौ में याद रखिएगा, ठीक है, तीन हजार एक सौ रुपए में। इसका मतलब है कि कृषि भाइयों को थोड़ा सा कहीं ना कहीं जो है तवज्जो मिलेगा इससे, ठीक है। देखिए जब धान के रेट ना सात सौ आठ सौ रुपए क्विंटल बिकते थे ना, तब की स्थिति को आप कंपेयर करेंगे और अब कंपेयर करेंगे तो थोड़ा सा कहीं ना कहीं वैल्यू आएगी, लोगों के हाथ में पैसा आएगा, थोड़ा खर्च करेंगे, अर्थव्यवस्था सुदृढ़ होगा।
ग्रामीण क्षेत्र भी सुदृढ़ होगा। तो ये थोड़ा सा कहीं ना कहीं व्यवस्था होती है और कृषकों के हाथ में पैसा आना बहुत जरूरी होता है, याद रखिएगा, क्योंकि इसके दो कारण होते हैं। अगर कृषक खुश नहीं है तो आपके पास खाने के लिए भी लाले पड़ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि स्थिति वो आती है जब वो टमाटर जो है खेत में छोड़ आते हैं, याद रखिएगा। दूध और टमाटर की स्थिति बहुत बर्बाद होती है, याद रखिएगा। कभी-कभी अगर कृषक गुस्सा हो गया ना तो फिर आपको फिर पता चल जाएगा कि कृषि की स्थिति क्या बन जाती है, ठीक है। चलिए देखिए आगे, किसानों का पैसा बिना लंबी कतारों के एक ही किस्त में पूरा भुगतान सुनिश्चित करने के लिए हर पंचायत भवन में बैंकों के नकदी आहरण काउंटर स्थापित किया जाएगा। याद रखिएगा, नकदी काउंटर स्थापित कहां पर? पंचायत भवन में, ठीक है। नकदी काउंटर स्थापित करने का मतलब यह होता है कि बैंक का एक कर्मचारी होगा वहां पर और वो जो है पंचायत भवन में बैठेगा और नकदी काउंटर के हिसाब से पिछला रिकॉर्ड करने के लिए, याद रखिएगा, सारे पैसे वहीं पर पंचायत भवन, बैंक नहीं जाना पड़ेगा आपको, आपको बैंक पंचायत भवन में मिलेगा, ठीक है, याद रखिएगा। प्रदेश में धान खरीदी से पहले बारदाने की उपलब्धता सुनिश्चित की जाएगी। बारदाना समझते हैं आप लोग क्या होता है? बोरा, ठीक है, याद रखिएगा। बारदाने मतलब होता है आपका बोरा, और ये बारदाने दो बार ऐसा हुआ था कि बारदाने कम पड़ जाते थे। जैसे अब मान लीजिए मुझ-, मुझे धान बेचना है और मेरे पास बारदाने नहीं है, यानी बोरी नहीं है, मैं कैसे बेचूंगा? इस कमी के कारण जो है, याद रखिएगा, सरकार के पास धान नहीं पहुंच पाती थी, साथ ही साथ कृषक भाई जो है वो धान नहीं बेच पाते थे, ठीक है। तो इसलिए यह सुनिश्चित किया गया कि जब धान खरीदी की जाएगी उससे पहले ही आपको बारदाने दे दिए जाएंगे कि आप कितना क्विंटल धान बेचने वाले हैं, आप ले लीजिए धान का बारदाना लीजिए और उसका पैक करके लेके आइए और यहाँ पर हमारा तौलिए और अपना पैसा लेकर जाइए। ये है कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो याद रखिएगा बारदाने का सुनिश्चित करना। अच्छा, ये क्वेश्चन कहां से पूछा था, याद रखिएगा, कृषक उन्नति योजना के तहत जो है क्या गलत है, याद रखिएगा, कृषक उन्नति योजना के तहत क्या गलत है क्या सही है, यही स्टेटमेंट है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा इसके बाद कि महता, महतारी वंदन योजना, याद रखिएगा, ठीक है। हम महतारी वंदन योजना की शुरुआत जो है, ठीक है, याद रखिएगा, प्रदेश की प्रत्येक विवाहित महिला को बारह हजार रुपए की वार्षिक वित्तीय सहायता प्रदान करेंगे। लेकिन याद रखिएगा ये स्टेटमेंट तो दिया गया है, अभी इसको क्लेरिफाई नहीं किया गया है। क्लेरिफाई का मतलब ये होता है कि यहां पर उम्र तय नहीं की गई है। मान लीजिए किसी का विवाह जो है सत्रह साल में कर दिया गया है तो क्या उसको भी मिलेगा? नहीं मिलेगा, ठीक है। बहुत सारे ऐसे चीजें हैं जिसके कारण आपको अपने रोजगार वाला तरीका देखा था अभी थोड़ी देर पहले, ठीक है, बस उसमें भी कुछ क्लेरिफाई करना बाकी है, उसमें अभी छाट-काट चल रही है, आगे हो सकता है। तो यहां पर बस इतना याद रखना है कि विवाहित महिला को बारह हजार रुपए सालाना वित्तीय सहायता दी जाएगी, यानी कि महीने का एक हजार रुपए, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद देखिएगा रिक्त शासकीय पदों पर भर्ती, तो याद रखिएगा <clears throat> प्रदेश के एक लाख रिक्त शासकीय पदों पर समयबद्ध और पारदर्शी रूप से भर्ती सुनिश्चित करने की बात की गई है। एक लाख पद में, अच्छा पद की बात आई है तो याद रखिएगा एक हजार अंठावन पद जो है हॉस्टल वार्डन के कल हो सकते हैं, रिलीज हो सकते हैं, ये जानकारी मिल चुकी है। एक हजार अंठावन पदों की संख्या बहुत ज्यादा है, ठीक है। तो ऐसे में याद रखिएगा हमेशा लगभग हॉस्टल वार्डन की पद की संख्या हमेशा ज्यादा ही रहती है, याद रखिएगा। पिछली बार, अच्छा मैं बता दूं आपको कि इसमें पोस्ट जो खाली थे वो लगभग सत्रह सौ के आसपास पद खाली थे टोटल, ठीक है। उसमें से एक हजार पद जो है ये भरे जा रहे हैं। तो इसमें बहुत बड़ी बात है कि एक पद में बहुत लोगों के नाम आएंगे, बहुत अच्छा स्कोप है ये, ठीक है। हॉस्टल वार्डन एक बहुत अच्छा स्कोप है और लोग जो है याद रखिएगा, जिसके मैथ अच्छे हैं, जिसके कंप्यूटर अच्छे हैं, वो बाजी मारेगा। करंट अफेयर जिनके अच्छे हैं ये बाजी मारेगा इस क्षेत्र में, ठीक है। करंट अफेयर, मैथ और कंप्यूटर याद रखिएगा। जीएस के पैटर्न में याद रखिएगा, जीएस में तो बहुत कॉमन जीएस रहेगा इसका, जैसे सामान्य तौर पर रहता है वही जीएस रहेगा, लेकिन ये तीन सब्जेक्ट अगर आपके खराब है तो अगर आप अभी भी लगते हैं तो ये चीज़ें ठीक की जा सकती है इसमें, ठीक है। चलिए तो देखिएगा, एक लाख रिक्त पद की बात की गई है, ठीक है, जिसमें शासकीय पदों की बात की गई है। इसके बाद देखिएगा 18 लाख प्रधानमंत्री आवास एवं घर घर निर्मल जल अभियान जो है, ठीक है। अब ये घर घर निर्मल जल अभियान जो है, इसके बारे में एक बात बता दूं कि कांग्रेस सरकार जब थी, ठीक है, मेरे घर के बाहर भी एक नल लगा है, ठीक है, लेकिन ये मेरे घर से लगभग एक किलोमीटर दूर लगा है, ठीक है। और अब समझिएगा कि वहां से पाइप नहीं आया मेरे यहाँ तक, ठीक है। और वो पाइप जो है, मतलब स्थिति ये बनी रही कि ठेकेदार आया, बोला कि सर पाइप खत्म हो गया है, और उसके बाद लगभग एक साल बीत गया, पाइप ही नहीं आया कभी जिंदगी में, और आज भी वैसे ही पड़ा का पड़ा है, ठीक है। ये उस समय की बात है। चलिए तो <clears throat> देखिएगा, पहली कैबिनेट बैठक में प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जो है लंबित 18 लाख घरों का पुनर्निर्माण कराएगा, कराया जाएगा और धनराशि का आवंटन करेंगे, ठीक है। दो सालों के अंदर जो है छत्तीसगढ़ में लगभग प्रत्येक घर में पीने का पानी उपलब्ध कराया जाएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा ये दो घटनाएं, दो क्रमबद्ध रूप से जिसमें प्रधानमंत्री के द्वारा जो है ये कहा गया प्रधानमंत्री आवास योजना 18 लाख घर, याद रखिएगा 18 लाख घर मतलब 18 लाख ही याद रखेंगे, और उसके अलावा घर घर निर्मल जल अभियान, ठीक है, याद रखिएगा। और ये कितने सालों की बात है ये भी याद रखिएगा, तो दो सालों के अंदर है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिएगा तेंदुपत्ता संग्रहण एवं दर बोनस, ठीक है। तो प्रदेश में तेंदुपत्ता का संग्रहण जो है पहले कितने में हो रहा था, ये याद रखिएगा, भूलिएगा मत, ठीक है। कांग्रेस सरकार के समय कितने में हो रहा था, चार हजार रुपए प्रति बोरा, ठीक है। मानक बोरा में कितने पत्ते होते हैं, पचास हजार पत्ते, याद रखिएगा, ठीक है। ये याद रखना है, एग्जाम में पूछा गया था VYAPAM के एग्जाम में कि एक बोरी में कितने पत्ते आते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा गया है। मानक जो बारदाना होता है तेंदुपत्ता के लिए, उसमें एक बोरे में पचास हजार पत्ते आते हैं, याद रखिएगा। और याद रखिएगा अब उसका जो रुपए बढ़ा दिया गया है, यानी कितना फर्क आ रहा है, पंद्रह सौ रुपए का फर्क आ रहा है, याद रखिएगा, यानी पांच हजार पांच सौ रुपए, ठीक है, प्रति मानक बोरा दिया जाएगा। संग्रहण मौजूदा दिनों में बढ़ाकर जो है पंद्रह दिन के लिए तक कर दिया जाएगा। मतलब देखिए संग्रहण का जो दिन है, ठीक है, संग्रहण का दिन का मतलब होता है कि एक महीने संग्रहण लिया जाएगा तो उसको पंद्रह दिन और बढ़ा दिया जाएगा। अब जो है, ठीक है, पैंतालीस दिन तक संग्रहण होगा। समझिए बात को, क्योंकि कुछ लोग क्या करते हैं, किसी कारणवश जो है पहुंच नहीं पाते हैं, तो उसको अब डिले करके भी संग्रहण लिया जाएगा। ये समय है, याद रखिएगा। अब देखिएगा इसके अतिरिक्त संग्राहकों को चार हजार पांच सौ रुपए तक का बोनस, चरण पादुका और अन्य सुविधाएं भी पुनः प्रदान की जाएंगी, याद रखिएगा। तो चार हजार पांच सौ रुपए तक का बोनस भी दिया जाएगा, ठीक है, और प्लस क्या दिया जाएगा, चरण पादुका। चरण पादुका तो समझते ही हैं आप लोग, ठीक है। तो ये सारी चीजें प्रदान की जाएंगी, ठीक है। याद रखिए चरण पादुका के साथ साथ महिलाओं को साड़ी की व्यवस्था भी की जाती है, साड़ी दी जाती है इसमें, ठीक है। चलिए <clears throat> नेक्स्ट देखिएगा, इसके बाद आता है आपका दीनदयाल उपाध्याय कृषि मजदूर कल्याण योजना, ठीक है। दीनदयाल उपाध्याय कृषि मजदूर कल्याण योजना के तहत याद रखिएगा, प्रत्येक भूमिहीन खेतीहर मजदूर को हर साल दस हजार रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। याद रखिएगा, दस हजार रुपए की आर्थिक सहायता, ठीक है। और यहां पर स्टेटमेंट याद रखिएगा, किसके लिए? भूमिहीन खेतीहर मजदूर, ठीक है। भूमिहीन खेतीहर मजदूर का मतलब यह होता है कि जिसके पास अपनी भूमि नहीं है, दूसरे की भूमि में जाकर कार्य करता है, मजदूरी करता है, उसे कहते हैं, ठीक है। तो उसे हर साल कितना मिलेगा? दस हजार रुपए, ठीक है। ये किसके अंतर्गत है? दीनदयाल उपाध्याय कृषि मजदूर योजना कल्याण योजना के तहत, याद रखिएगा, ठीक है। इसके बाद देखिएगा आयुष्मान भारत स्वस्थ छत्तीसगढ़ प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत जो है आयुष्मान भारत के अंतर्गत जो है वार्षिक सीमा को दोगुना करके प्रति परिवार को पांच लाख से दस लाख रुपए का स्वास्थ्य बीमा प्रदान किया जाएगा, ठीक है, पांच लाख से दस लाख रुपए। और राज्य में पांच सौ नए जन औषधि केंद्र जो है सुनिश्चित करके सस्ती दवाइयां उपलब्ध की जाएगी। ये है आपका आयुष्मान भारत के अंतर्गत पांच लाख से दस लाख रुपए जो है बीमा पहला। दूसरा याद रखिएगा कि पांच सौ से नए, ठीक है, पांच सौ नए जन औषधि केंद्र जो है सुनिश्चित की जाएंगी। जेनरिक दवाई तो आपको पता ही होगा, ठीक है। तो इस समय जो है छत्तीसगढ़ सरकार ने जो है अपने समय में जेनरिक दवाइयों की कुछ दुकानें खोली थी, ठीक है, याद रखिएगा कांग्रेस में ऐसा हुआ था, उसी को आगे डेवलप करके याद रखिएगा पाँच सौ नए जन औषधि जो है केंद्र सुनिश्चित किए जाएंगे, ठीक है, आने वाले समय में इनका स्टेटमेंट है। इसके बाद देखिएगा पीएससी के बारे में याद रखिएगा, तो पीएससी के बारे में जो घोटाला हुआ है या जो नहीं हुआ है, जैसी भी स्थिति है सामने जो भी चीजें आई है उसके अनुरूप याद रखिएगा कि राज्य में हुए पीएससी घोटाले की जांच करवाएंगे, सभी प्रमुख परीक्षाओं की प्रक्रिया को यूपीएससी के तर्ज पर सुव्यवस्थित करेंगे, ठीक है। मतलब हर एक चीज पैटर्न के हिसाब से होगा और जिस हिसाब से उसकी कड़ाई की जाती है, जिस प्रकार से उसे पारदर्शिता रखी जाती है, जैसा वो सिस्टमेटिक होता है वैसा होगा यहाँ पर, ठीक है, ऐसा कहा गया है। छत्तीसगढ़ उद्यम क्रांति योजना याद रखिएगा, छत्तीसगढ़ उद्यम क्रांति योजना के तहत जो है प्रदेश में युवाओं को पचास प्रतिशत सब्सिडी के साथ ब्याज मुक्त ऋण प्रदान किया जाएगा, ठीक है। तो पचास मतलब अगर आप मान लीजिए पांच लाख रुपए लेते हैं तो ढाई लाख रुपए जमा करना है केवल, ठीक है। ये चीजें हैं किसमें, छत्तीसगढ़ उद्यम क्रांति योजना, ठीक है। उद्यम क्रांति योजना के तहत याद रखिएगा युवाओं को पचास प्रतिशत सब्सिडी के साथ जो है, ठीक है, ब्याज मुक्त ऋण प्रदान करना, जिससे आप अपना बिजनेस चालू कर सके, स्टार्टअप ले सके, ठीक है। इसके बाद देखिएगा स्टेट कैपिटल रीजन, ठीक है, हम नेशनल कैपिटल रीजन दिल्ली की तर्ज पर स्टेट कैपिटल रीजन की स्थापना कर रायपुर को, ठीक है, या नया रायपुर, दुर्ग, भिलाई नगर का समन्वित संतुलन विकास सुनिश्चित करेंगे। देखिए यह कहा गया था कि मेट्रो जो है दो हज़ार बाईस तक आ जाएगा और आपके राजनांदगांव, भिलाई, रायपुर को जोड़ दिया जाएगा, ठीक है, लेकिन मेट्रो का एक पिलर भी खड़ा नहीं हुआ अभी तक, ठीक है। और ये बात दो हज़ार सोलह से चल रही है और मैं दो हज़ार सोलह से सुनता आ रहा हूँ, ठीक है। तो ये घटना है, लेकिन समझिए बात को कि यह कहा गया है कि स्टेट रीजनल जो कैपिटल रीजन है उसको डेवलप किया जाएगा किसके तर्ज पर, दिल्ली की तर्ज पर, जिसमें तीन मुख्य क्षेत्र को जोड़ा गया जाएगा, जिसमें आपका रायपुर रहेगा, ठीक है, नया रायपुर रहेगा, तो रायपुर नया रायपुर एक ही जिला है एक तरीके से मान के चलिए, दुर्ग भिलाई का क्षेत्र, ठीक है, तो यहां से ये सभी को जोड़कर जो है इसको डेवलप किया जाएगा दिल्ली कैपिटल के जैसा, ठीक है।
इसके बाद देखिएगा इनोवेशन हब, नया रायपुर को सेंट्रल भारत का इनोवेशन हब बनाकर राज्य में 6 लाख रोजगार जो है अवसर पैदा करेंगे, इनोवेशन हब कहलाएगा, इनोवेशन हब, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिएगा रानी दुर्गावती योजना, ठीक है। <clears throat> तो देखिएगा रानी दुर्गावती योजना के तहत याद रखिएगा कि प्रदेश में रानी दुर्गावती योजना की शुरुआत जो है बीपीएल वर्ग की बालिकाओं के जन्म पर अब एक लाख पचास हजार रुपए का आश्वासन प्रमाण पत्र जारी करेंगे, ठीक है। एक लाख पचास हजार रुपए जो है आश्वासन, अगर किसी परिवार में जो है महिला का जन्म होता है, याद रखिएगा, तो उनको एक प्रमाण पत्र दिया जाएगा, कितने का, एक लाख पचास हजार का, जो आगे जाकर उसके लिए वो खर्च कर सकेंगे, ठीक है। ये है याद रखिएगा रानी दुर्गावती योजना, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद देखिए पांच सौ रुपये में गैस सिलेंडर, लाइन तो बहुत सारी भीड़ अभी देखने को मिलता होगा, ठीक है, आपने देखा भी होगा, सुना भी होगा कि गरीब परिवारों की महिलाओं को जो है पांच सौ रुपए के गैस सिलेंडर प्रदान करेंगे। याद रखिए कि जिनके यहाँ गैस सिलेंडर है वो लोग भी लाइन लगाना चालू किए हैं, ठीक है, इसी के तहत। और अब जो पुरुषों के नाम पर गैस सिलेंडर था उसको ट्रांसफर कर करके महिलाओं के नाम पर कर रहे हैं, ये अच्छी बात है। याद रखिएगा महिलाओं के पास अधिकार होगा कि घर में अगर पुरुष कोई भी ऐसा प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं तो घर से बाहर निकाला जा सकता है इसके बाद, ठीक है, क्योंकि सब कुछ महिलाओं के नाम पर, ये अच्छी बात है। चलिए अब देखिए <coughs> इसके बाद है मासिक ट्रेवल अलाउंस। तो समझिएगा छात्रों को कॉलेज आने जाने के लिए जो है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर जो है के माध्यम से मासिक टेबल, ट्रेवल अलाउंस जो है प्रदान किया जाएगा। तो ये तैयारी इस बात की की जाएगी कि या तो बसों में आपको एक पास दे दिया जाएगा, ठीक है, या फिर आपको उसका महीना जो है एक खर्च आपके अकाउंट पे दिया जाएगा। दो घटना है जो इसके संबंध में किया जाएगा। यदि कोई व्यक्ति कॉलेज में पढ़ रहा है, ठीक है, कॉलेज में आना जाना करता है, दूर से आना जाना करता है, तो उसे बस का ट्रेवल पास दिया जाएगा, जिससे बस में उसकी किराया बहुत कम हो जाएगी। अगर मान लीजिए किसी का किराया पचास रुपये है तो वो सात रुपये में जाना आना कर सकता है ऐसी स्थिति में, ठीक है। ये सिर्फ कॉलेज के बच्चों के लिए है, याद रखिएगा, यानी छात्रों के लिए है, ठीक है, स्कूल और कॉलेज के लिए। साथ ही साथ याद रखिएगा, या तो अगर वो ऐसा पास नहीं दिया जा रहा है तो उसमें उसका किराया जो है वो गवर्नमेंट उसके पे करेगी, याद रखिए उसके अकाउंट में पे होगा ऐसा, ठीक है, उसके आने जाने संबंधित जो खर्च होंगे वो उस लेवल पर, याद रखिएगा। लेकिन इसके लिए उसको अपना प्रमाण पत्र दिखाना पड़ेगा, ठीक है, सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा, या फिर इस प्रकार की आईडी दिखानी पड़ेगी कि वो किस कॉलेज से संबंधित है और रेगुलर छात्र है नहीं। प्राइवेट छात्र वाले अब भर देंगे ऐसा तो उनको थोड़ी मिलेगा, ठीक है। तो ऐसे में ये भी क्राइटेरिया है, याद रखिएगा कि ट्रेवल अलाउंस जो है ये घोषित किया गया है, ठीक है, याद रखिएगा मासिक ट्रेवल अलाउंस। इसके बाद देखिएगा भ्रष्टाचार के खिलाफ आयोग का स्थापना, ठीक है, तो यहां पर याद रखिएगा इसे कहा जाता है जीरो टॉलरेंस नीति, ठीक है। इसके तहत देखिएगा भ्रष्टाचार के खिलाफ आयोग जो है की स्थापना करना, तो भ्रष्टाचार विरोध जीरो टॉलरेंस नीति की स्थापना करना हम भ्रष्टाचार के खिलाफ आयोग का गठित करेंगे, कहीं पर भी भ्रष्टाचार नहीं होगा, मतलब शासकीय तौर पर जो है भ्रष्टाचार नहीं होना चाहिए, इस तरीके की बात याद रखिएगा। भ्रष्टाचार की शिकायत के और निवारण और निगरानी रखने के लिए एक वेब पोर्टल बनाया जाएगा। मतलब आपको देखिए इससे नुकसान भी होता है। मान लीजिए अब आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, अभी होता है ना, जैसे आपने देखा होगा अभी इंजीनियर्स के लिए कुछ पोस्ट आया है, ठीक है, आपके इलेक्ट्रिकल विभाग में आया हुआ है, देखा होगा आप लोगों ने। अब वो लोग क्या कर रहे हैं, टाइप करके एक मैसेज कर रहे हैं वहां पर VYAPAM को कि सर ये एग्ज़ाम जो है थोड़ा और लंबा टाइम ले लीजिए, मुझे अभी एग्ज़ाम देने का अभी टाइम नहीं है, हम जो है और चाहते हैं कि आप हमको टाइम और दे दें और परीक्षा तिथि को और आगे बढ़ा दें, ठीक है। ये चीज़ होता है कि आप पहले से तैयारी करते नहीं हैं, जब अचानक से एग्जाम आ जाता है तो उत्सुकता तो बढ़ती है, लेकिन साथ ही साथ डर भी बढ़ता है कि अरे इतने देर में हम और क्या तैयारी कर लेंगे, ठीक है, और फिर उसके बाद आवेदन टाइप करना चालू कर देते हैं। ये नुकसान होता है कि हम अगर अब छात्र ही ऐसा है, अब वहां पर दबाव बढ़ता है, इसके बाद सरकार के पास कि हमें बढ़ा देना चाहिए क्या या नहीं बढ़ा देना चाहिए। अब जो लोगों ने मेहनत किया है पूरा एक साल दो साल इस सब फील्ड के लिए, उनको और टाइम खिंचाएगा उनका टाइम, ठीक है, जो कि उन लोगों ने तैयारी किया था और उन लोगों ने काफ़ी लंबे समय तक वेट किया था। और ऐसे में क्या होता है, सरकार के काम अटकते हैं, पता चला एग्जाम ही नहीं हो पाया आगे जाकर। ये सारी चीज़ें हैं। एग्जाम जब होता है उसके लिए पहले से तैयारी कीजिए आप, आपको इसके लिए आवेदन नहीं करना चाहिए कि एग्जाम को आगे बढ़ा दिया जाए या एग्जाम जो है आगे बढ़ जाए, ठीक है। इसका नुकसान जो है फिर बाकी उन बच्चों को ही पड़ता है जो पहले से मेहनत कर रहे हैं, लगातार मेहनत कर रहे हैं, एक लक्ष्य को साध कर मेहनत कर रहे हैं, ठीक है। तो यहां पर याद रखिएगा, ये भ्रष्टाचार शिकायत निवारण या निगरानी रखने वाले जो वेब पोर्टल है उसका निर्माण किया जाएगा। ऐसा वेब पोर्टल होगा जिसमें आप जो है डायरेक्टली यहां पर बता पाएंगे कि यहां पर इस क्षेत्र में जो है यह भ्रष्टाचार हुआ है, ठीक है, लेकिन प्रूफ के साथ, याद रखिएगा। प्रत्यक्ष कार्रवाई है तो मुख्यमंत्री कार्यालय में एक सेल का गठन किया जाएगा। तो यह है आपका भ्रष्टाचार के खिलाफ एक आयोग का गठन, ठीक है। इसके बाद देखिएगा सिम्स और सीआईटी। देखिएगा छत्तीसगढ़ के हर संभाग में एम्स के तर्ज पर CHHATTISGARH institute of medical science, हर लोकसभा क्षेत्र में आईआईटी, ठीक है, और की तर्ज पर छत्तीसगढ़ में इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी का निर्माण किया जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों चीजें याद रखिएगा। पहला तो एम्स की तर्ज पर, ठीक है, हर संभाग में, ठीक है, CHHATTISGARH institute of medical science SIMS की स्थापना, ठीक है, हर संभाग में यानी पांचों संभाग में। उसके अलावा याद रखिएगा आईआईटी की तर्ज पर, ठीक है, छत्तीसगढ़ इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, ठीक है, सीआईटी जो है इसका स्थापना किया जाएगा। तो ये स्थापित क्षेत्र अगर होते हैं तो याद रखिएगा यहाँ के बच्चों को पढ़ने के लिए जो शिक्षा मिलेगी वो अद्वितीय होगी। मतलब इसका अंदाजा भी नहीं लगा सकते आप कि आईआईटी में पढ़ने का जो सौभाग्य होता है या कितने लोग तैयारी करते हैं और कौन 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 पहुंच पाता है वहां तक, ठीक है, ये बहुत बड़ा एक बात है। फिर भी अगर हमारे हर संभाग में अगर ऐसा होता है तो हमारी सीटों की संख्या बढ़ेगी, हमारे यहाँ जो बच्चे हैं वो इनोवेशन हब की तरह जो है आगे बढ़ने लग-, लगेंगे, ठीक है। चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखिएगा, एम्स और सिम्स के तर्ज पर जो है छत्तीसगढ़ में संभागों पर, ठीक है, इंस्टीट्यूशन का स्थापना होना, ठीक है। इसके बाद देखिएगा अंतिम कुछ बिंदु हैं, उसके बाद फिर हम टॉपिक पर आएंगे प्रशासन के। याद रखिएगा इन्वेस्ट छत्तीसगढ़ सम्मेलन, याद रखिएगा इन्वेस्ट इंडिया के तर्ज पर इन्वेस्ट छत्तीसगढ़ आयोजित करेंगे और वार्षिक वैश्विक स्तरीय सम्मेलन कर देखिएगा देशी और विदेशी कंपनियों को निवेश आमंत्रित किया जाएगा। आपको बता दूं कि भारत में अभी सबसे आगे या जिसका जीडीपी, जिस राज्य का जीडीपी सबसे आगे है वो है आपका महाराष्ट्र, ठीक है। महाराष्ट्र की जीडीपी बहुत ज्यादा है, याद रखिएगा, कुछ तो देशों से ज्यादा है उसकी जीडीपी, ठीक है। यानी अगर अब पूछा जाए कि भारत में सबसे ज्यादा जीडीपी किसकी है तो महाराष्ट्र की है, ठीक है। दूसरे तीसरे नंबर पे आपका यूपी, याद रखिएगा यूपी, और हम तो आते हैं सत्रह सोलह सत्रह नंबर पर, ठीक है। 48 बिलियन डॉलर जो है हमारा लगभग जीडीपी है। लेकिन ऐसे में समझिएगा कि अगर महाराष्ट्र है और यूपी के साथ आपको मैं दो बातें बताता हूं। यूपी ने अभी जो हाल फिलहाल में किया है उसके बाद उसने जो है अपने आप को आंध्र प्रदेश से भी आगे कर लिया, ठीक है। इसका मतलब आपको समझाना चाहता हूं कि यूपी ने जो अपने आप को किया है अभी देश विदेश जो सम्मेलन किया है, ठीक है, इसे कहा जाता है इन्वेस्ट छत्तीसगढ़ सम्मेलन के तर्ज पर ही, जैसे याद रखिए ये शब्द दिया गया है छत्तीसगढ़, इस जगह पर यूपी का नाम लिख दीजिए। तो इन्वेस्ट उत्तर प्रदेश सम्मेलन जो है ये जब योगी जी जो वहां पर मुख्यमंत्री बने तो उसके बाद वहां पर पांच बार ऐसा लगातार किया गया और ऐसे में यूपी का जो, जो तरीका है या यूपी का जो जीडीपी है वो काफी हाइक हुआ, बहुत तेजी से हाइक हुआ है, ठीक है। तो इसका मतलब यह है कि वहां पर अगर आप कहीं पर भी सम्मेलन कराते हैं और यह बताते हैं कि छत्तीसगढ़ में इतना क्षेत्र है और खाली है, तो वहां पर जो है देसी और विदेशी लोग जो है इंटरेस्ट लेने लगते हैं और अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं। इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है, स्ट्रक्चर बनेगा, स्ट्रक्चर बनेगा तो रोजगार बढ़ेगा, रोजगार बढ़ेगा तो पैसा जीडीपी सब अपने आप बढ़ने लगता है, ठीक है। तो ये सम्मेलन बहुत इंपॉर्टेंट होता है और इसमें आप एग्जाम्पल दे सकते हैं यूपी का। यूपी के साथ जो है राम मंदिर बनना एक अलग बात है, याद रखिएगा, लेकिन यूपी में जो है आपने सुना होगा कि जैसे हमारा बॉलीवुड है मुंबई में, ठीक है, उसी प्रकार जो है यूपी में भी बॉलीवुड को आमंत्रित किया गया है। अब यूपी में भी कुछ इस तरह के, रामू जी के बारे में सुना आप लोगों ने, रामू जी, ठीक है, हैदराबाद के रामू जी का सेट सुना होगा आपने। उसी प्रकार यूपी में सेट बनाया जा रहा है जिसमें अब जो है बॉलीवुड को बाहर जाने की जरूरत नहीं है कि स्विट्जरलैंड जाना है, वो सीधे यूपी में जो है स्विट्जरलैंड का जो पूरा का पूरा आबो हवा है वहां ले सकते हैं। इस तरीके से डेवलप किया जा रहा है यूपी को, ठीक है। छत्तीसगढ़ को तो बहुत लेट है यहाँ पर, हालांकि सन्ना के क्षेत्र को जो है ऐसा कहा जा सकता है कि जसपुर का क्षेत्र जो है डेवलप किया जाएगा, लेकिन ये काफी लेट है और इसमें अभी आप सपने वाली बात है अभी थोड़ा सा, ठीक है। देखिएगा सरकार तुहर द्वार, याद रखिएगा प्रदेश में सरकार तुहर द्वार योजना के अंतर्गत जो है ग्राम पंचायत और वार्ड स्तर पर 1.5 लाख बेरोजगार युवकों को भर्ती कर प्रभावी घर पहुंच सार्वजनिक सेवा सुनिश्चित करेंगे, ठीक है। तो याद रखिएगा सरकार तुहर द्वार के द्वार के अंतर्गत जो है, ठीक है, ग्राम पंचायत और वार्ड स्तर पर लगभग 1.5 लाख बेरोजगार युवकों को जो है भर्ती कर जो है प्रभावी घर पहुंच सार्वजनिक सेवा का सुनिश्चित कराना जो है ये कहलाता है सरकार तुहर द्वार, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद देखिएगा अंतिम बिंदु, शक्तिपीठ योजना, ये आपको याद रखना होगा थोड़ा सा कि कांग्रेस ने क्या किया था, रामगमन मार्ग को डेवलप किया किया। भाजपा आई, भाजपा ने कुछ नया प्लान किया और इन्होंने दाव चला किस पर, याद रखिएगा शक्तिपीठ योजना पर। मतलब छत्तीसगढ़ के अंतर्गत जितने भी शक्तिपीठ योजना है, शक्तिपीठ है, जैसे दंतेवाड़ा, ठीक है, बमलेश्वरी, डिंडेश्वरी, ठीक है, कुदरगढ़, ये जितने भी माताओं के मंदिर हैं और आसपास के क्षेत्र हैं उनको डेवलप किया जाएगा। तो याद रखिएगा कि प्रदेश में 1000 किलोमीटर लंबी शक्तिपीठ परियोजना की शुरुआत की जाएगी और छत्तीसगढ़ के पांच शक्तिपीठों को उत्तराखंड के चार धाम परियोजना के तर्ज पर विकसित करने का प्लान किया गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा उत्तराखंड के जो चार धाम हैं उनके संबंधित जो क्षेत्र हैं उसे हम क्या करेंगे, उसी के तर्ज पर इसको डेवलप करने की बात कर रहे हैं। तो याद रखिएगा पांच शक्तिपीठ कौन कौन से हैं, तो याद रखिएगा कुदरगढ़ है, ठीक है, दंतेश्वरी है, रतनपुर का महामाया मंदिर है, ठीक है, उसके बाद आपके राजनांदगांव का बमलेश्वरी डोंगरगढ़, ठीक है, याद रखिएगा बमलेश्वरी, ठीक है। तो ये पांच है, याद रखिएगा, ठीक है। इसके बाद देखिएगा श्री रामलला दर्शन, तो याद रखिएगा श्री रामलला दर्शन के अंतर्गत जो है ये अयोध्या लेकर जाएंगे आपको, ठीक है, हाँ अयोध्या के लिए ट्रेन चलेगी सीधे तौर पर, याद रखिएगा। और यह जो है छत्तीसगढ़ वालों के लिए या यहाँ के जो व्यक्ति हैं जो आ, मतलब बुजुर्ग हैं उनको फ्री में यहाँ से ले जाया जाएगा और रामलला का दर्शन कराया जाएगा, ठीक है। तो ये पूरा सारा चीज जो है याद रखिएगा श्री रामलला दर्शन योजना के तहत किया जाएगा इसमें, ठीक है। चलिए, तो thanks for watching. चलिए ठीक है, देखिएगा तो यहां से जो है आपको एक बात बस समझनी है कि ये सारे टॉपिक जो है अब आज आपने पढ़ लिया है, आपके शाम को जो है एक क्विज किया जाएगा जो कि विधानसभा 2023 से संबंधित होगा। 20 क्वेश्चन होंगे आपके मोबाइल ऐप पे, ठीक है। ऐप डाउनलोड कीजिएगा, नहीं किए हैं तो, और अगर कर लिए हैं तो अच्छी बात है। आपके लगभग पाँच से छः बजे जो है ये क्विज चालू होगा और आप जो है इसके 20 क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और ये सारे सॉल्व करने के बाद जो है कल मैं आपका आंसर जो है यहाँ पर देखकर बताऊंगा कि किसके नंबर अच्छे आए हैं। हालांकि आप कंपेयर करेंगे खुद से, क्योंकि वहाँ पर लिस्ट जब होता है तो आपको ये दिखेगा आपकी कौन।